बच्चों, आप सबको एक बार फिर से हमको एक बार फिर से हमारे इस वीडियो क्लास में स्वागत है। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं लेसन नंबर थ्री क्लास वन के लिए, और जो इस पाठ का मेन विषय है वो है पशु पक्षी। तो हम लोग इस पशु पक्षी के ऊपर पढ़ेंगे। इसमें गुण बताने वाले शब्द, इस पाठ में जितना ही पशु पक्षी के बारे में बताया गया है सबका एक एक गुण है। जैसे बच्चों, पशु पक्षी भी जीव है। जैसे हमें भूख लगती है वैसे ही उन्हें भी भूख लगती है। जैसे हमें प्यास लगती है वैसे ही उन्हें भी प्यास लगती है। जो जैसे पशु को, जैसे पशु पक्षी को भी भूख लगती है हमारे तरफ, हमें जैसे भूख लगती है प्यास लगती है, ऐसे उसी तरह पशु और पक्षी को भी क्या लगती है, प्यास और भूख दोनों लगती है। यदि कोई हमें कोई प्यार करता है तो हमें अच्छा लगता है। ऐसे ही जब उन्हें कोई प्यार करता है तब ये भी प्रसन्न होते हैं। यदि हमें कोई सताता है तो हमें हम दुखी होते हैं। यदि हमें कोई सताता है तो हम दुखी होते हैं। पशु पक्षियों को जब कोई सताता है तब वे भी दुखी होते हैं। इसलिए पशु पक्षी भी हमारी तरह ही जीव है। कुछ पशु पालतू होते हैं, कुछ जंगली होते हैं। पालतू पशुओं में गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा, गधा, ऊँट, कुत्ता, बिल्ली आदि है। जैसे कि हमें जब हमें अगर कोई सताएगा या कुछ दुख पहुंचाएगा तो हमें दुख होते हैं। उसी तरह पशु और पक्षियों को भी दुख पहुंचाने से वो लोग भी दुखी होते हैं, इसलिए उन्हें कभी सताना नहीं चाहिए। <clears throat> और पशु दो प्रकार का होता है, एक होता है पालतू और एक होता है जंगली। पालतू पशुओं में हर सबका घर में पालतू पशु है, जैसे कुत्ता सबका ही घर में है, बिल्ली है, गाय है, बकरी है और भैंस, भैंस से सिर्फ ऊँट नहीं है ना हम लोग का इसमें इधर ऊँट नहीं है, और बाकी ये सब सबके घर में ही है। कुत्ता घर की रखवाली करता है, ये एक वफादार जानवर होता है। <clears throat> कुत्ता क्या करता है, घर का रखवाली करती है। और कुत्ता को क्या कहा जाता है, वफादार जानवर। गाय भैंस आदि दूध के लिए पाली जाती है। गाय और भैंस हम लोग किस लिए पालते हैं, दूध के लिए। गाय का दूध अमृत के समान होता है। गाय का दूध कैसा होता है, अमृत के समान। घोड़ा तेज दौड़ता है। घोड़ा क्या करता है, तेज दौड़ता है। ये सवारी के काम आता है। घोड़ा पहले पहले ज़माने में क्या था, गाड़ी नहीं था तो लोग घोड़े में ही सवारी करते थे। <clears throat> ऊँट भूरे रंग का होते हैं। ऊँट क्या रंग का होता है? भूरे रंग का होता है। इसकी गर्दन लंबी होते होती है। ऊँट की गर्दन जो लंबी होती है। इसे रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। ऊँट रेगिस्तान का क्या कहा जाता है? प्रश्न अगर है तो ऊँट रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। हाथी जैसे बड़ा जानवर को भी उपयोग में लगाया जाता है। हाथी हाथी बहुत बड़ा जानवर है, उसको भी क्या काम में उपयोग काम में लगाया जाता है। इस प्रकार पालतू पशु पशु आदमी से भी मित्रता निभाते हैं। इसी प्रकार क्या करते हैं? पालतू पशु पशु भी <clears throat> आदमी से क्या करते हैं? मित्रता निभाते हैं। आइए अब पाल पालतू पक्षियों से भी मिल ले कि अभी हम पालतू मतलब पालने वाला पक्षियों से भी मिल ले। जंगल में रंग बिरंगे सुंदर सुंदर पक्षी देखने को मिलते हैं। जैसे जंगल में रंग बिरंगे सुंदर सुंदर पक्षी देखने को मिलते हैं। कुछ पक्षी घर में भी पाले जाते हैं और कुछ पक्षी क्या करते हैं? घर में भी पाले जाते हैं। इनमें तोता, मैना, मुर्गा, मुर्गी, तीतर, बेटर, बतख, कबूतर आदि मुख्य है। इसमें क्या है? तोता तोता और मैना, <clears throat> मुर्गा, मुर्गी। मुर्गा मुर्गी तो सबके घर में है और बतख बतख भी है। सिर्फ ये तीतर, बेटर ज़्यादा लोग मतलब घर में नहीं होते, कुछ कुछ मतलब घर में होते हैं ना, ज़्यादा लोगों का नहीं होते। और कबूतर गांव में सबके घर में ही होता है। तोता बड़ा सुंदर होता है। तोता देख बहुत मतलब बहुत सुंदर होता है। उसके रंग हरे, उसका र, उसका हरे रंग पर उसकी नुकीली लाल चोंच बड़ी अच्छी लगती है। तोता का रंग कैसा है? हरा है और उसका चोंच कैसा है? लाल है। <clears throat> तोता आदमी की तरह बोल बोली बो, बोल सकती है। तोता क्या कर सकता है? आदमी की तरह बोल सकता है। मैना भी तो तोते की तरह पढ़ाई जाती है। मैना को भी तोते की तरह ही पढ़ाई जाती है। कबूतर, तीतर और बेटर भी अनेक लोग अनेक लोग पालते हैं, उन्हें खिलाते हैं, उड़ाते हैं और लड़ाते भी हैं। मुर्गी और बतख अंडों के लिए पाली जाती है। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। इसके पंख बड़े सुंदर होते हैं। इसका नाच बहुत अच्छा लगता है। मोर क्या है? राष्ट्रीय पशु है और उसका नाच क्या होता है? लोगों को बहुत सुंदर लगता है, उस लोगों का मन को बहलाता है।
हमें किसी पशु पक्षी को सताना नहीं चाहिए। सभी पशु पक्षियों पर दया करनी चाहिए। हमें इनके साथ अच्छे व्यवहार करना चाहिए। पशु पक्षी जैसे कुछ कुछ पशु पक्षी हमें पक्षी मत पक्षी में से मुर्गा मुर्गी बतख कबूतर ही पालना चाहिए और तोता मैना ये सब खुले आसमान में छोड़ देना चाहिए, इसको घर में बंदी बना के नहीं रखना चाहिए, है ना। तो बच्चों आप लोग का अगर आस पड़ोसी में कोई अगर ऐसे पक्षियों को मारेगा पकड़ेगा और घर में रखेगा तो आप लोग इसमें ध्यान देना कि इसको ऐसे सताना नहीं चाहिए, ठीक है। तो आज का पाठ यही समाप्त करते हैं हम लोग और प्रश्न उत्तर हम लोग बाद में करेंगे, ठीक।